ओम शांति। पाँच फरवरी बाबा हम सभी को ज्ञान के कुछ गुह्य रहस्य भी सिखा रहे हैं, बता रहे हैं और नशा भी चढ़ा रहे हैं। मैं तुम्हारा परम पिता हूँ। दुनिया में कोई ये नहीं जानता कि बेहद के बाप से बहुत सुख मिलता है। मैं तुम्हें पवित्र बनाकर राजाई प्रदान करता हूँ। कोई नहीं जानता कि उनसे हमें स्वर्ग की बादशाही मिलती है। मैं तुम्हें राज तिलक देने आ गया हूँ। पढ़ाई से तुम राज तिलक लेते हो और इन विकारों पर विजय प्राप्त करने से धर्म श्रेष्ठ और कर्म श्रेष्ठ बन जाते हो। श्रेष्ठ धर्म की स्थापना हो जाती है, तुम्हारे कर्म भी श्रेष्ठ हो जाते हैं। लोगों के कर्म तो आज भ्रष्ट हो गए हैं, द्वैत ही द्वैत है, लड़ाई झगड़े हैं, कहीं भी सुख शांति नहीं है। मैं आता हूँ, ऐसे नहीं बुलाने से आता हूँ, बुलाते तो तुम मुझे द्वापुर से आए हो। मैं अपने समय पर आता हूँ। ड्रामा में सब कुछ फिक्स है। जब भक्ति का पाठ पूरा हो जाता है तब मैं आता हूँ। मैं टीचर हूँ, तुम्हें आकर सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देता हूँ। तो मैं कोई ऊपर बैठ के तो नहीं दूंगा, टीचर कोई प्रेरणा से तो नहीं पढ़ाएगा, जरूर मुझे आना पड़ेगा। पर मैं निराकार हूँ, इसलिए इस ब्रह्मा के तन में आता हूँ और तुम्हें राजयोग सिखाता हूँ, तुम्हें पढ़ाता हूँ। अब मैं तुम्हारे सम्मुख बैठा हूँ, सत्य ज्ञान मैं ही देता हूँ। देखो लोग तो क्या करते हैं, सन्यासी सोचते हैं ब्रह्म को याद करते करते हम ब्रह्म में लीन हो जाएंगे, पर आत्मा तो अविनाशी है, लीन तो होते नहीं। गृहस्थी लोग भगवान को पुकारते रहते हैं, आओ, फिर कहते रहते हैं सर्वव्यापी कहाँ से आएगा, तेरे में भी मेरे में भी, शिवो अहम अहम ब्रह्मास्मि, गड़बड़ कर दी। जब ये सन्यासी ऋषि मुनि सतो प्रधान थे, पवित्र थे, तो नेति नेति कहते थे, यानी हम नहीं जान सके भगवान को। और जब तमो प्रधान बन गए तो हम ही भगवान हैं, अहम ब्रह्मास्मि शिवो अहम, हम ही भगवान हैं। कितनी तमो प्रधानता हो गई, बाबा इसको करेक्ट कर रहे हैं। कोई भी देहधारी मनुष्य भगवान नहीं हो सकता। भगवान तो एक निराकार मैं हूँ, जो ज्ञान का सागर हूँ, तुम्हें ज्ञान देता हूँ, राजयोग सिखाता हूँ, तुम्हें विश्व की बादशाही दे देता हूँ। स्वर्ग में तुम्हें पता नहीं होता, कि हमें ये विश्व की स्वर्ग की बादशाही किससे मिली है। भले ही वहां लौकिक बाप होता है, वो बच्चों को तिलक लगाकर गद्दी नसीन करते हैं, परंतु उनसे राजाई नहीं मिलती। संगम युग पर मेरे द्वारा तुम्हें राज तिलक मिला है। द्वापर से फिर खेल शुरू हो जाता है कर्मों का। कर्मों के आधार से सबको पद मिलने लगते हैं, कोई राजा बनता है, कोई प्रजा, कोई गरीब, कोई साहूकार। अब मैं तुम्हें श्रेष्ठ कर्म सिखा रहा हूं, तुम कैसे श्रेष्ठ कर्म करो और तुम विकारों पर विजय पाते हो, तो इससे श्रेष्ठ धर्म की स्थापना हो जाती है। वहां तुम्हारा राज अचल अडोल अटल रहता है, कोई देख भी नहीं सकता, क्योंकि एक ही धर्म है आदि सनातन देवी देवता धर्म। बाबा रियलाइज करा रहे, कोई भी भारतवासी ये नहीं समझता कि हम आदि सनातन देवी देवता धर्म के हैं। सनातन धर्म कह देते हैं, हिंदू धर्म कह देते हैं, लेकिन मैं तुम्हें ऐसी श्रेष्ठ राजाई देकर आता हूँ। मैं इस ब्रह्मातन में आता हूँ। देखो ये भी साधारण रूप से रहता है, कोई ठाट बाट से नहीं, और तुम्हें भी साधारण रहना है, ठाट बाट से नहीं, बहुत सिंपल परंतु रॉयल, बहुत रूहानियत से भरपूर तुम्हें रहना है। तुम्हें तो बस योग लगाना है। जितना जो ज्यादा योग लगाएगा उतना ही ज्यादा समय राजाई प्राप्त करेगा। देखो राजाई मिलनी है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के तो कोई राजाई मिल नहीं सकती। और तुम्हें मिलती है स्वर्ग की राजाई, तो तुम योग लगाने की भी मेहनत करो और इन विकारों को पूरी तरह जीत लो, तो तुम्हें राज तिलक मिल जाएगा। बाबा स्मृति दिला रहे हैं, बच्चे तुम संपूर्ण निर्विकारी थे, वाइसलेस थे। देखो ये लक्ष्मी नारायण तुम्हारे सामने खड़े हैं, तुम ऐसे पवित्र देवता थे। द्वापर से तुम भक्ति करते आए, यज्ञ तप दान पुण्य करते आए, शास्त्र पढ़ते आए, लेकिन नीचे उतरते ही आए और सोचते रहे भगवान कभी ना कभी किसी न किसी रूप में आएगा जरूर, क्योंकि तुम इस समय मेरे से मिले हो तो तुम इस मिलन की इच्छा रखते आए हो। ये भक्ति झाड़ है, वृक्ष, विस्तार।
ज्ञान बीज है, बीज छोटा होता है। भक्ति का विस्तार देखो कितना है। नाचना, गाना, कीर्तन करना, भजन गाना, ये सब भक्ति में चलता आता है। लोग अल्पकाल का सुख पाते रहते हैं, लेकिन नीचे उतरते ही आते हैं। तो भक्ति का फल देने के लिए मैं तुम्हें कलयुग के अंत में आता हूँ। मैं श्रीमत देता हूँ, जितना तुम मेरी मत पर चलोगे और पवित्र बनोगे उतना ही तुम्हें राजाई का तिलक प्राप्त होगा। तुम यहाँ भी बहुत सुखी हो जाओगे। तो अब तुम्हें मेरी मत पर चलना है। मैं ही सत्य हूँ, मैं ही तुम्हें सत्य ज्ञान दे रहा हूँ और मेरी मत ही तुम्हें श्रेष्ठ कर्म करने भी सिखाती है। इसलिए कोई पाप कर्म हमसे न हो, इसका भी बहुत ध्यान देना है। वरदान है त्रिकालदर्शी बनकर माया के वार से सेफ रहने वाले अतीन्द्रिय सुख के संपन्न भव। हमें माया का भी संपूर्ण ज्ञान है, तब हम माया से सेफ रहते हैं। अगर माया का ज्ञान ना हो तो हमें पता ही नहीं चलेगा माया कब से आ गई। माया का वार होता रहेगा तो अतीन्द्रिय सुख कभी नहीं भासेगा, और अतीन्द्रिय सुख भासेगा तो ये इंद्रियों का सुख, ये संसार का सुख तुम्हें तुच्छ प्रतीत होगा। स्लोगन है सेवा के साथ। यदि मनसा वाइब्रेशंस भी पावरफुल हों तो तुम पावरफुल वायुमंडल बना सकते हो। तो आज हम सारा दिन अभ्यास करेंगे। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ और सर्वशक्तिवान शिव बाबा मेरे सिर के ऊपर छत्र छाया है। हर घंटे में एक बार अच्छी तरह ये गुड फीलिंग अवश्य करें। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.